यूके के नए प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने कहा है कि भारत के साथ उनका देश मुक्त व्यापार समझौता करने के लिए पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है, लेकिन समझौते के लिए कई मुद्दों का हल निकालना जरूरी है। भारत और यूके के बीच मुक्त व्यापार समझौता दिवाली तक पूरा होना था, लेकिन यूके में राजनीतिक अस्थिरता की वजह से डेडलाइन टल गई। वाणिज्य मंत्रालय ने अब दोनों पक्षों, दोनों देशों के बीच मुक्त व्यापार समझौते के लिए नई डेडलाइन दी है, जो मार्च 2023 है। सर, FTA में विवाद कहां-कहां दिखाई दे रहा है जिसकी ओर ऋषि सुनक इशारा कर रहे हैं?
ऋषि सुनक ने दो चीज़ों की तरफ इशारा किया और उनकी मुलाकात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जी ट्वेंटी में आ, के बाली समिट में हुई थी और वहाँ से हमें कुछ संकेत मिलने वाले थे कि हम यूके और भारत के साथ के का जो लंबित मुक्त व्यापार समझौता वो किस दिशा में जाएगा। पहले तो हमें बता दें कि ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि सरकार ने उसके लिए नई डेडलाइन अगले साल मार्च के लिए तय की है, मार्च 2023 की डेडलाइन है, शायद तब तक इस समझौते पर सहमति होगी। दो बड़े मुद्दे हैं जो सामने उभर कर आ रहे हैं, एक नहीं, एक मुद्दा तो हमारी जानकारी में है कि भारतीय पेशेवरों को काम करने के लिए यूके में आने के लिए और यूके में में सेवाएं देने के लिए जो छूट भारत चाह रहा है उसे लेकर यू ऋषि सुनक की सरकार राजनीतिक रूप से भी, वो पार्टी राजनीतिक रूप से इस बात के पक्ष में नहीं है कि प्रवासियों को, इमिग्रेंट्स को आने दिया जाए, क्योंकि पूरा का पूरा पूरी पॉलिटिकल पोजीशनिंग टोरी पार्टी की इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट थी। और इसीलिए आपको याद होगा कि इस समझौते पर ऋषि सुनक से पहले की सरकार सरकार जो थी उसके गृह मंत्री ने, होम अफेयर्स मिनिस्टर ने अपने सवाल भी उठाए थे। तो पहला तो ये मुद्दा है और ये बड़ा मुद्दा है। इसके लिए ऋषि सुनक को अपनी पार्टी की राजनीतिक विचारधारा धारणा से समझौता करना पड़ेगा, तब इस समझौते में भारत ज़्यादा भारतीयों को को नौकरी और आने की सुविधा दे सकेंगे। दूसरा एक और जटिल मुद्दा है जो निकल कर आया है चर्चा में, इसका ड्राफ्ट लीक हुआ है कुछ अंतर्राष्ट्रीय फोरम्स के ऊपर, जिस चर्चा में वो दवाओं के पेटेंट को लेकर है। यूके इस बात पर दबाव बना रहा है कि भारत इस समझौते में इस बात पर सहमत हो कि जिन कंपनी, जो कंपनियां यूके की या यूरोप की कंपनियां भारत में अपनी दवाएं बेच रही हैं, उन्हें पेटेंट्स की सीमा बढ़ाने की सुविधा दी जाए। अगर वो दवाओं में कुछ थोड़ी थोड़े बदलाव कर रहे हैं तो उनके पेटेंट जारी रहें। दवाओं और फार्मास्यूटिकल और पेटेंट की दुनिया में इस व्यवस्था को एवरग्रीनिंग कहा जाता है, यानी ये पेटेंट लंबे समय तक चलते रहते हैं। एक दवा आई और उसका पहला पेटेंट था, उसके बाद उसने दवा में कुछ नई चीज़ जोड़ी और उस पेटेंट को आगे बढ़ा लिया। भारत इसका सख्त विरोध करता रहा है कि पेटेंट्स की एवरग्रीनिंग नहीं होनी चाहिए। पेटेंट की एक अवधि है और वो समाप्त हो जाए और उसके बाद दवा पेटेंट से बाहर आ जानी चाहिए, जिससे कि वो सस्ती हो जाए और बड़ी आबादी को वो उपलब्ध हो सके। यूके को इस बात के लिए मनाना, सहमत करना सरकार के लिए बड़ा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि फार्मास्यूटिकल कंपनियां बहुत मजबूत हैं यूरोप की और वो पेटेंट के को लेकर काफ़ी काफ़ी तगड़ा दबाव बनाकर रखती हैं। तो ये दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा है जिस पर जो अब खुला है। और इससे इसके अलावा सूचना तकनीक को लेकर भी खींचतान है, क्योंकि तमाम डेटा प्रोटेक्शन के रूल भारत के और और यूके के एक दूसरे से मिलते नहीं और सूचनाओं के हस्तांतरण पर भी अभी सहमति नहीं बन पाई है।